सो फाइनली थिएटर के अंदर Thor love and thunder release हो चुकी है और मैंने पूरी की पूरी मूवी देख ली है। और अभी भी अगर आप लोग कंफ्यूज हो कि हमें ये मूवी देखने जाना भी नहीं चाहिए या नहीं तो इस वीडियो में एंड तक बने रहना, क्योंकि मैं पूरी तरीके से इस मूवी का रिव्यू करने वाला हूँ। जहाँ स्पॉयलर्स की चिंता मत कर लेना, क्योंकि पूरी तरीके से स्पॉइलर फ्री रहेगी पूरी की पूरी वीडियो, इसलिए एंड तक देखना, ये पूरा का पूरा कंफ्यूजन आपका क्लियर हो जाएगा। तो भाई देखो, फर्स्ट डे फर्स्ट शो जाके मैंने पूरी की पूरी मूवी देखी है और ओवरऑल अगर मैं आपको अपना एक्सपीरियंस बताऊँ कि मैंने किस नज़रिए से इस मूवी को देखा है, या फिर मैं कहूँ किस तरीके से मैं देखने गया था और पूरे तरीके से मेरा नज़रिया बदल दिया इस पूरी की पूरी मूवी मैंने, तो वो है यार एंटरटेनमेंट। यानी इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा जोक्स क्रैक्स करे गए हैं और यार कॉमेडी तो इस मूवी की पूरी तरीके से नंबर वन है, जैसी थोर रैग्नारोक की थी। पर थोर रैग्नारोक के साथ एक था कि उसका स्टोरी पॉइंट जो था वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा था, लेकिन इस मूवी के साथ वो चीज़ नहीं है। अब हाँ, मैं जानता हूँ कॉमिक्स जिन्होंने रीड कर रखी है वो जानते हैं कि कॉमिक्स के अंदर गोर का कैरेक्टर कितने ज़्यादा बड़े प्लॉट के साथ इंट्रोड्यूस करा गया था और उसका प्लॉट भी काफ़ी ज़्यादा बड़े लेवल पे गया था। और क्रिस्टन बेल गोल का रोल जो इसके अंदर प्ले कर रहे हैं यार, उनके साथ ऐसा नहीं है। जहाँ पर उन्होंने कहानी को रीराइट तो करा है, जहाँ पर काफ़ी ज़्यादा सिली भी फील होती है कभी कभी ये पूरी की पूरी स्टोरी, और कुछ चीज़ों में तो यार मायने भी नहीं रखती अगर आप सोचने भी बैठ जाओगे इस स्टोरी के बारे में। पर ओवरऑल जो पूरी की पूरी मूवी है एक एंटरटेनमेंट पैकेज है और काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त विजुअल्स के साथ। और क्योंकि ये सारे के सारे कैरेक्टर्स जो कि इस मूवी में हमें दिखाए जाते हैं उनकी कॉमिक टाइमिंग इतनी ज़्यादा खास है, ये मूवी आपको बोर तो कहीं भी नहीं होने देती, क्योंकि ये सारे के सारे कैरेक्टर जिनसे हम काफ़ी ज़्यादा फैमिलियर हैं, जब जब स्क्रीन पर आते हैं तो यार आप हंसते ही रहते हो। खासकर क्रोक के मामले में, जिसे यार अपने टाइका वाइटिटी ने ही प्ले करा है, जो किसने इस मूवी को डायरेक्ट करा है। तो जब जब वो कैरेक्टर स्क्रीन पर आता है यार आप डबल तरीके से हंसते हो। और सारे के सारे कैरेक्टर तो हाँ काफ़ी ज़्यादा हंसाते हैं हमें, क्योंकि इस मूवी की कॉमिक टाइमिंग इसकी पूरी की पूरी मूवी की सबसे बड़ी जान है। जहाँ पे इस मूवी के जो विजुअल्स है उनकी भी यार मैं तारीफ करना चाहूँगा, जिस तरीके से स्पेस को उन्होंने दिखाया है और काफ़ी ब्यूटीफुल तरीके से इसका वीएफएक्स और सीजीआई करा गया है, वो देखने में काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल तो लगता ही है, जो कि आपका और भी ज़्यादा इंटरेस्ट बना के रखता है पूरी मूवी के स्क्रीन प्ले के अंदर, जो कि सच में काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल है। जब आप ये मूवी देखोगे तो आपको अच्छे से पता लग जाएगा। जहाँ पे इस मूवी के जो विजुअल्स है उनकी भी यार मैं तारीफ करना चाहूँगा, जिस तरीके से स्पेस को उन्होंने दिखाया है और काफ़ी ब्यूटीफुल तरीके से इसका वीएफएक्स और सीजीआई करा गया है, वो देखने में काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल तो लगता ही है, जो कि आपका और भी ज़्यादा इंटरेस्ट बना के रखता है पूरी मूवी के स्क्रीन प्ले के अंदर, जो कि सच में काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल है। जब आप ये मूवी देखोगे तो आपको अच्छे से पता लग जाएगा। तो हाँ दोस्तों, ये तो हो गए वो सारे के सारे पॉजिटिव पॉइंट जो कि इस मूवी के हैं। अब बात करते हैं इसके नेगेटिव पॉइंट के बारे में, क्योंकि यार हर चीज़ के सारे के सारे पॉजिटिव पॉइंट ही नहीं होते, कुछ उसके नेगेटिव भी होते हैं जिनके बारे में हम चलो बात कर लेते हैं। तो देखो, सबसे ज़्यादा जो नेगेटिव चीज़ लगी है इस मूवी के बारे में मुझे, वो है यार इसका विलन। I mean हम जानते हैं कॉमिक्स के अंदर गोर कितना बेहतरीन लेवल का विलन है और उन्होंने पूरी तरीके से झंझोड़ के रख दिया था थोर को, लेकिन मूवी के साथ तो देखो ऐसा नहीं है। जहाँ पे मूवी देखने के बाद आपको पता लग जाएगा उन्होंने विलन के साथ क्या करा है और उसकी पूरी तरीके से सोल ही छीन ली गई है, जो उसके कैरेक्टर की जान थी कॉमिक्स के अंदर, जहाँ पे कॉमिक्स के अंदर वो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है और काफ़ी ज़्यादा सीरियस विलन है, वहाँ पे यार ये चीज़ भी हमें कॉमेडी के रूप में इस पूरी की पूरी मूवी के अंदर दिखाई गई है, जो कि सच में मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आया, क्योंकि एक तो आप इतने बड़े एक्टर को ले रहे हो जिनका नाम क्रिस्टन बेल है और उन्हें यार कैरेक्टर भी कैसा दे रहे हो या फिर कहूँ विलन भी कैसा दे रहे हो, क्योंकि यार विलन भी आजकल तो बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं, लाइक बड़े बड़े लेवल के विलन होते हैं, लेकिन यार इस वाले विलन के साथ बिल्कुल भी ऐसा नहीं है, जहाँ पे यार उनको यार ये अपना टैलेंट दिखाने का मौका ही नहीं दिया गया इस मूवी के अंदर, जहाँ मैं बोल सकता हूँ यार वो एक बेटर कैरेक्टर डिजर्व करते थे एमसीयू कैनन के अंदर, लेकिन अफसोस अब जो होना था वो हो चुका है इस मूवी के अंदर, जहाँ पे ये सबसे बड़ा नेगेटिव पॉइंट है इस मूवी के बारे में, जिसकी वजह से यार लोग काफ़ी ज़्यादा तहलका मचा भी रहे हैं इंटरनेट के ऊपर। तो यार दोस्तों ये थे वो सारे के सारे नेगेटिव और positive point about this movie. और अगर आपसे मैं बात करूँ ओवरऑल आपको ये मूवी देखने जानी चाहिए कि नहीं, तो हाँ यार आपको ज़रूर ये मूवी देखने जानी चाहिए, क्योंकि यार थोर की लेगेसी को एक तरीके से कहूँ बढ़िया तरीके से आगे तो बढ़ाती है ये, क्योंकि एंडिंग में हमें जो चीज़ दिखाई गई है वो देख के थोड़ा तो आप खुश हो ही जाओगे इस मूवी को लेकर। और ओवरऑल कहूँगा जिन्हें थोर रैग्नारोक काफ़ी ज़्यादा पसंद आई थी वो लोग तो यार ज़रूरी जाना, क्योंकि उसी हिसाब की ये पूरी की पूरी मूवी बनाई गई है। हाँ थोर रैग्नारोक को यार टक्कर नहीं दे पाती, क्योंकि यार उसकी अलग ही बात है थोर रैग्नारोक की। तो हाँ यार जिन्हें थोर रैग्नारोक पसंद आई थी वो ज़रूर जाके देखना, और जिन्हें लाइट हार्टेड एंटरटेनमेंट या कहूँ क्रैकी जोक्स की मूवीज़ पसंद आती है वो भी ज़रूर जाओ इस मूवी को देखने। तो ओवरऑल आपको मेरा ये रिव्यू कैसा लगा ये कमेंट में ज़रूर बता देना, और अगर आपने मूवी देख ली है तो आपका क्या ख्याल है कमेंट में ये भी बता देना। और ये वीडियो पसंद आती है तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन जरूर ऑन कर लेना, क्योंकि मैं मिलता हूँ ऐसी किसी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टिल there bye guys.